Hello friends, good morning. आज हम पढ़ेंगे occupational health and disease. तो जो occupational health है उसका कानून कब बना था, उसका लेजिस्लेशन कब हुआ था, legislation for occupational health factory act 1948 में और ईएसआई एक्ट 1948 में। अब देखते हैं disease, जो ऑक्यूपेशनल disease है, ऑक्यूपेशन में ज़्यादा समय से उसके एक्सपोजर की वजह से कौन-कौन से disease हो सकते हैं। Disease due to chemical agent, जो केमिकल एजेंट की वजह से क्या-क्या disease होते हैं, जो केमिकल एजेंट होते हैं उनके एक्सपोजर में ज़्यादा समय तक उसका एक्सपोजर, उसके एक्सपोजर में उसके कांटेक्ट में रहने की वजह से जो disease होते हैं वो क्या-क्या होते हैं केमिकल एजेंट की वजह से। तो देखते हैं कोल डस्ट, जो कोल डस्ट है उसका इनहेलेशन होने की वजह से क्या होता है, एंथ्राकोसिस, जिसको ब्लैक लंग भी बोलते हैं एंथ्राकोसिस को, सिलिका जिसको सिलिकोसिस भी बोलते हैं, सिलिका, सिलिका की वजह से, एब्स्ट, एब्स, एबेस्ट, एस्बेस्टोस जिसकी वजह से एस्बेस्टोसिस या फिर लंग कैंसर भी हो सकता है। और आयरन का डिपोजिशन अगर हो जाता है तो इसकी वजह से सिडेरोसिस भी होता है। और केन फाइबर, जो शुगर केन होता है उसका जो डस्ट होता है उसका, उसका इनहेलेशन होने की वजह से, उसके एक्सपोजर में ज़्यादा समय से रहने की वजह से बैगसोसिस हो सकता है। और कॉटन डस्ट, जिसके वजह से कॉटन डस्ट होता है, तो वैसी फैक्ट्री में कॉटन डस्ट जहाँ पे कॉटन बनता है तो वैसी फैक्ट्री में ज़्यादा समय तक काम करने की वजह से उसका ज़्यादा अगर इनहेलेशन हो गया है तो जिसकी वजह से बाइसिनोसिस हो, हो सकता है। उसको मंडे फीवर भी बोलते हैं या फिर ब्राउन लंग disease भी बोलते हैं बाइसिनोसिस को। हे और ग्रेन डस्ट, जिसकी वजह से फ्रैमर्स लंग हो, हे और ग्रेन डस्ट की वजह से फ्रैमर्स लंग हो सकता है। इंजेशन ऑफ लीड, तो प्लम्बिज्म और लीड पॉइजनिंग हो सकता है। जो इंजेशन ऑफ जो लीड होता है अगर उसका इनहेलेशन हो, हो जाए, इंजेशन हो जाए तो जिसको प्लम्बिज्म बोलते हैं या फिर लीड पॉइजनिंग बोलते हैं, लीड पॉइजनिंग हो जाता है। फिर देखते हैं, ये हमने देखा disease due to chemical agent. अब देखेंगे disease due to physical agent. जो फिजिकल एजेंट होते हैं उनकी कांटेक्ट में ज़्यादा समय तक और रहने की वजह से उन, आ, उनका एक्सपोजर ज़्यादा समय एक्सपोजर होने की वजह से क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती हैं वो देखेंगे। तो जैसे अगर हीट है तो हीट के, एक हीट के कांटेक्ट में ज़्यादा समय तक रहने से क्या हो सकता है, हीट पायरेक्सिया हो सकता है, हीट क्रैम्प्स या हीट बर्न हो सकता है। कोल्ड के संपर्क में ज़्यादा समय तक रहने से ट्रेंच फुट या चिल्स ब्लेंस हो सकता है। ट्रेंच फुट जैसे कि ऐसा ट्रेंच फुट होता है, ट्रेंच फुट, ये इसको ट्रेंच फुट ऐसा हो जाता है। और जो चिल्स ब्लेंस है, चिल्स ब्लेंस वो ऐसा दिखता है, ऐसा हो जाता है।
ऐसा ट्रेन ऐसा चिल्स ब्लेन्स ब्लेन्स हो जाता है और ऐसा ट्रेंच फुट दिखता है। अब देखते हैं जो लाइट लाइट के संपर्क में ज़्यादा समय तक रहने से क्या होता है, ऑक्यूपेशनल कैटरेक्ट हो सकता है, माइनर निस्टैगमस। निस्टैगमस मतलब होता है इनवॉलेंट्री आई मूवमेंट। जो पर्सन होता है ज़्यादा समय तक लाइट के संपर्क में आने की वजह से जिसको आँख होता है उसमें क्या प्रॉब्लम हो जाती है, वो इनवॉलेंट्री इनवॉलेंट्री मूवमेंट करती है, जो लेफ्ट लेफ्ट राइट साइड में और सर्कल में आई मूवमेंट होता रहता है इनवॉलेंट्रली। प्रेशर की वजह से एयर एम्बोलिज्म होता है, नॉइज की वजह से ऑक्यूपेशनल disease डीफनेस बहरापन हो सकता है, रेडिएशन के एक्सपोजर के, में, की वजह से कैंसर हो सकता है, ल्यूकीमिया, प्लास्टिक एनीमिया हो सकता है और पेंसिटोपनिया हो सकता है। अब देखते हैं मैकेनिकल फैक्टर की वजह से क्या होता है, इंजरी हो सकता है, एक्सीडेंट्स हो सकता है और इलेक्ट्रिकल एक्सपोजर की वजह से बर्न हो सकता है और इलेक्ट्रिकल शॉक हो सकता है। अब देखते हैं कि ये हमने देखा disease due to physical agent, biological, chemical और फिजिकल हमने पढ़ लिया क्या प्रॉब्लम होती है। अब देखेंगे biological agent, disease due to biological agent, biological agent के uh, संपर्क में रहने की वजह से ज्यादा समय तक तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है, आइए देखते हैं। तो इसमें क्या क्या दिक्कत होती है, जैसे ब्रूस ब्रूसिलोसिस। ब्रूसिलोसिस क्या होता है कि इस ब्रूसिलोसिस को मेडिटे, मेडिटेरियन फीवर भी बोलते हैं। ये एक बैक्टीरियल disease है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो जो एनिमल से पीपल्स में, जो जानवरों से आदमियों में, इंसान में जात पहुंचता है, mostly by unpasteurised dairy products, contaminated dairy products की वजह से ये हो सकता है। लेप्टोस्पेरियोसिस, लेप्टोस्पेरियोसिस भी एक बैक्टीरियल disease है जो आ, कैसे स्प्रेड करता है, यूरिन ऑफ इन्फेक्टेड एनिमल्स, ये भी एनिमल से इन्फेक्टेड एनिमल्स है उससे उससे होता है, स्प्रेड होता है। तो मतलब एनिमल्स से भी यूरिन के कंटामिनेटेड यूरिन, एनिमल्स के कंटामिनेटेड इन्फेक्टेड यूरिन से हो सकता है और उससे भी हो सकता है, जैसे कि सॉइल है, फूड है, जिसकी वजह जो कंटामिनेटेड हो चुका है उनके यूरिन से, तो उनसे भी हो सकता है। थ्रू वाटर, सॉइल और food contaminated with their urine. तो ये इन्फेक्टेड एनिमल्स के यूरिन की वजह से, इन्फेक्टेड यूरिन के कंटामिनेटेड यूरिन की वजह से ये हो सकता है लेप्टोस्पिरोसिस। जो एंथ्रेक्स है, एंथ्रेक्स भी हो सकता है, disease due to biological agent, biological agent के ज्यादा संपर्क में रहने की वजह से एंथ्रेक्स भी हो सकता है। तो it it mainly affect animals, ये मेनली एनिमल्स को अफेक्ट करता है, लेकिन it can human can become infected through contact with वो एन इन्फेक्टेड एनिमल और बाय इनहेलिंग स्पोर्स, तो जो स्पोर्स होता है उनके, उसके इनहेलेशन के वजह से ये डिजीज जो है इंसान में हो सकता है। एक्टिनोमाइकोसिस, जो एक्टिनोमाइकोसिस है वो आ, क्या है कि ये, आ, ये बहुत ही रेयर कंडीशन में होता है। एक्टिनोमाइकोसिस जो, जो बैक्टीरियल disease है जो स्प्रेड होता है from one part of the body to another through. और इस जब ये एक्टिनोमाइकोसिस जो बैक्टीरिया की वजह से ये इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरियल disease है, इसमें अगर ये स्प्रेड हो गया है तो इसमें क्या दिक्कत होती है, एब्सेसेस होगा, पेन होगा और उस एरिया में इन्फ्लामेशन होगा। और क्या होता है, टिटेनस होता है, इंसेफ्लाइटिस होता है और फंगल इन्फेक्शन। ये सब बायोलॉजिकल जो एजेंट होते हैं तो उनके ज़्यादा समय तक संपर्क में रहने के वजह से ये दिक्कत होती है, ये सारी प्रॉब्लम्स होती है। तो आइए एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि हमने क्या क्या पढ़ा। Occupational health and disease, तो इसका लेजिस्लेशन कब हुआ था, इसका कानून कब बना था, फैक्ट्री एक्ट 1948 में और ईएसआई एक्ट 1948 में। Disease due to chemical agent में हमने क्या क्या पढ़ा। कोल डस्ट के इनहेलेशन की वजह से क्या होता है, एंथ्राकोसिस, जिसको ब्लैक लंग भी बोलते हैं, और सिलिका के इनहेलेशन की वजह से सिलिकोसिस होता है। एस्बेस्टोस की वजह से एस्बेस्टोसिस और लंग कैंसर भी हो सकता है। आयरन की वजह से सिड्रोसिस, केन फाइबर और शुगर केन डस्ट के इनहेलेशन की वजह से बैगोसिस, कॉटन डस्ट के बायोसिनोसिस जिसको मंडे फीवर और ब्राउन लंग disease भी बोलते हैं। हे और ग्रेन डस्ट की वजह से फ्रैमोस लंग हो जाता है। और इंजेक्शन ऑफ लीड, लीड जो होता है उसकी वजह से लीड पॉइजनिंग होता है। और फ्रोस्ट बाइट्स, जो फ्रोस्ट बाइट्स क्या होता है कि it, it is an injury caused by freezing and skin and underlying tissues. ये ज़्यादा समय तक किसी आ, आ, मतलब कोल्ड कोल्ड में ज़्यादा टाइम, टाइम तक एक्सपोजर उसके संपर्क में रहने के वजह से ये फ्रॉस्ट बाइट हो जाता है। फिर हमने पढ़ा disease due to physical agent, heat की वजह से हीट हाइपर पायरेक्सिया होता है, हीट क्रैम्प्स और बर्न होता है, और कोल्ड की वजह से ट्रेंच फुट और चिल ब्लेंस होता है, फ्रॉस्ट बाइट भी होता है। फ्रॉस्ट बाइट्स जो हमने मैंने पहले बताया, फ्रॉस्ट बाइट्स भी होता है कोल्ड की वजह से, कोल्ड के संपर्क में आने की वजह से ट्रेंच फुट, चिल्स ब्लेंस और फ्रॉस्ट बाइट्स भी होता है। लाइट के संपर्क में आने की वजह से ज्यादा समय तक ऑक्यूपेशनल कैटरेक्ट और minor nystagmus, involuntary involuntary eye movement जिसको निस्टैगमस बोलते हैं, प्रेशर की वजह से एयर एम्बोलिज्म होता है और नोजिया, ऑक्यूपेशनल डीफनेस होता है। रेडिएशन के एक्सपोजर में की वजह से cancer, leukaemia, aplastic anaemia, pancytopenia होता है। मैकेनिकल फैक्टर्स की वजह से इंजरी होता है, एक्सीडेंट्स होता है। इलेक्ट्रिकल की वजह से बर्न्स और इलेक्ट्रिकल शॉक हो सकता है। और disease due to biological agent, हमने बायोलॉजिकल एजेंट भी देखा, जिसमें इसकी वजह से brucellosis, leptospirosis, anthrax, actinomycosis, tetanus, encephalitis और फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। तो फ्रेंड्स हमने आज देखा occupational health and disease.
तो आई होप आपको ये वीडियोस अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि जो नेक्स्ट क्लास हो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you friends.